ये जब तीन लॉज पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में आए थे तो वहाँ के काफ़ी एमिनेंट जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट थे, एक्सपीरियंस मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट थे, जो लीगल प्रैक्टिस करते हैं, उनने क्लियरली अपना डिसेंट नोट दिया था और बताया था क्या क्या उसमें चेंज करने की ज़रूरत है। पर उसको दरकिनार करते हुए ये लॉ तब पास हुआ है जब हिस्टोरिकली पहली बार 146 एमपीज, ऑपोजिशन एमपीज को सस्पेंड कर दिया गया था लोकसभा में। तो इस पे ना कोई अच्छे से चर्चा हुई है, ना उसमें जो कमियां हैं, कमियों को सुधार किया है। और आज क्योंकि नया लोकसभा गठित हुआ है, ये मांग थी कि फिर से एक बार चर्चा हो जाने दो, सारी जो भी गलतियां हैं, जो भी ठीक है, उसके हिसाब से सर्वसहमति से पास हो, इसको दरकिनार कर कर ये आज से लागू हुआ है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि जो स्क्रूटनी होनी चाहिए वो स्क्रूटनी नहीं हो पाई है और ये कानून किस तरीके से जनता के लिए दुखदाई साबित होंगे वो बहुत सारे लोगों ने लिखा है, जिस तरीके से एक पुलिस स्टेट बन जाएगा। या मैं उम्मीद करती हूँ कि केंद्र सरकार अपनी जिम्मेदारी समझेगी, क्योंकि ये लॉ कुछ सालों के लिए नहीं है, आने वाले कई सालों के लिए है। तो बस यही कहूँगी कि ये ध्यान देकर ही आना चाहिए था फोर्स में, but like how the government is, उन्होंने सिर्फ अपनी मनमानी की है, अपने मन की बात की है, जन की बात या जो ऑपोजिशन एमपीज हैं उनकी बात सुने बगैर काम हुआ है। ये जब तीन लॉज पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में आए थे तो वहाँ के काफ़ी एमिनेंट जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट थे, एक्सपीरियंस मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट थे, जो लीगल प्रैक्टिस करते हैं, उनने क्लियरली अपना डिसेंट नोट दिया था और बताया था क्या क्या उसमें चेंज करने की ज़रूरत है। पर उसको दरकिनार करते हुए ये लॉ तब पास हुआ है जब हिस्टोरिकली पहली बार 146 एमपीज, ऑपोजिशन एमपीज को सस्पेंड कर दिया गया था लोकसभा में। तो इस पे ना कोई अच्छे से चर्चा हुई है, ना उसमें जो कमियां हैं, कमियों को सुधार किया है। और आज क्योंकि नया लोकसभा गठित हुआ है, ये मांग थी कि फिर से एक बार चर्चा हो जाने दो, सारी जो भी गलतियां हैं, जो भी ठीक है, उसके हिसाब से सर्वसहमति से पास हो, इसको दरकिनार कर कर ये आज से लागू हुआ है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि जो स्क्रूटनी होनी चाहिए वो स्क्रूटनी नहीं हो पाई है और ये कानून किस तरीके से जनता के लिए दुखदाई साबित होंगे वो बहुत सारे लोगों ने लिखा है, जिस तरीके से एक पुलिस स्टेट बन जाएगा। या मैं उम्मीद करती हूँ कि केंद्र सरकार अपनी जिम्मेदारी समझेगी, क्योंकि ये लॉ कुछ सालों के लिए नहीं है, आने वाले कई सालों के लिए है। तो बस यही कहूँगी कि ये ध्यान देकर ही आना चाहिए था फोर्स में, but like how the government is, उन्होंने सिर्फ अपनी मनमानी की है, अपने मन की बात की है, जन की बात या जो ऑपोजिशन एमपीज हैं उनकी बात सुने बगैर काम हुआ है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।